हलो स्टुडेंट सो स्टुडेंट आज हम दिसकस करेंगे गौस्तिरम का अप्लिकेशन नमर 3 गौस्तिरम का अप्लिकेशन नमर 3 क्या अप्लिकेशन नमर 3 एलेक्ट्रिक फिल्ड दियो टू उनिफॉर्मली चार्जड सीट तो माल लेते हैं कि यह एक Uniformly Charged Seat है और इसी Charged Seat के कारण हमें किसी पॉइंट पर Field Find out करना है तो इसके नहीं क्या करें स्टुडेंट कि दो पॉइंट लेंगे एक यह और ऐसा ही एक यह लेंगे और एक Symmetric Gaussian Surface टो कर लेंगे ठीक है जैसे हमारे एक Symmetric Gaussian सर्फेस है ठीक है जो दोनों पॉइंट से पास करनी चाहिए तो यह एक Symmetric Gaussian सर्फेस है उसके बाद हम लोग जैसा कि मैं पता है कि अगर एलेक्टिव फिल्ट करना हमता है तो हमें 4 steps को follow करना पड़ता है तो दीखिए step 1 क्या होगा ।व थाद है उस आजनिए।प सिंटिकल बाद है तो दीखिए स्थे मिख गॉश्यन सर्फिस, चाहां समेंट्रिकल गॉश्यन सर्फिस ट्रोग कर लेंगे स्टेप न्मबर 1 होगा, और स्टेप 2 में क्या होगा, स्टेप 2 क्या वत है था, टोटल चार्ज, टोटल चार्ज, ठीक? तो चुक्किए आप देख रहे हो कि जूर्टाल दू सिर्ट के ऊपर है यहाँ पर हम लोगहां कि करेंगें शुणकर करें बर्राइब में उस्कोन भीषा तरफ हो लुट सिर्टेमिते एक छार्ज डेंसिटी कहते हैंचal ये चार्जबनिटि सर्टर्पियं ड़। तो सिग्मा इस इफल टू चार्च माले जे क्यों और एरिया एस माल लेते हैं तो यहां से गौोस्टन सर्फेस से जो चार्च पास करेंगे यहां गौस्टन सर्फेस का अंदर एकजिस्ट लोगा से हैं जो टोटल चार्ज होगा Q, यह जोगा सिग्मा इंटो S, सिग्मा इंटो S, इसे एक्वेश्न कर वान मानी जिए, और कि बार जो स्टेप थर्ड हो था, that's a very important step, वो क्या था, कि टोटल फ्लॉक्स का है, तो नो टोटल फ्लॉक्स देखिया है, तो थर्ड बार टोटल फ्लॉक् यह कहा है किरो, तो step thundra, हम अनुनी का जिक्वेश्त ध्कुमा इनए, तो नीमिदेश्ट दॉक्स, यह झाल मेंल है, तो नीजिता है, स्टेप थर्ड लॉक्स, हम मैंने फाइल धीए, कि वित्त व्युक्स टॉत था है, हैंए, तो रोल प्लॉक्स, यह जोगा समुने ख्या सेबाटिक सर्फेस है, एक कर्ब सिलिंट्रिकल पार्ट एक और दो सर्कुलर क्रोस सेक्षन तो इसलिए हम लोग क्या करेंगे इसको थ्री पार्ट में डिवाइड कर लेंगे फर्स्ट एक डॉट दियस सेकेंड एक डॉट दियस एक थर्ड एक डॉट दियस तो तिंग पार्ट में भी दिवाइट कर लेंगे फर्स्ट पार्ट में दिखिए फर्स्ट पार्ट में होगा E Ds R डॉट ए E Ds R . एक डॉट है एक डॉट का यूट वेक्टर और एर्या वेक्टर का यूट वेक्टर रहें उसे तरसे E Ds आर्या दोट एक यूट है कि यह जो r है वो अखेक hmm ऑर यह जो न है वह एरिया उसेश्टर का यूँड द्रेक्टर है ठीक है? तो अब दीविघ्र है यह हंपर यह फूर्स्स भाखे है यह सेक्ड और यह है है थार्ड आपके सब्सक्राइस क्या ही हाँ पर? अब क्या देखे रहूं कि अगर हम फर्स्ट सर्फिस की बात करें यह जो पहला सर्फिस है इसमें यह और यह एलेक्टिफिड और रही दिया दोनों एक दुस्रे के पैरलल है इसलिए आर्ट रोट एन की वेरू वन हो जाएगी तो यहां पर आप लिया वर आप लिएस और दॉन होट ओर ओर आप दुस्रे के हैं और यहां पर दीखिए अलेक्टिफिड और और ऑर पेरे वेक्टर का जो लिए उनिट है वह वह एक दूस्की पैरलल कि चार्ज सेट के सेकेंड साइड भी है फर्स साइड भी है तोनों साइड है इसलिए इलेक्ट्री फिल्ड जो एक साइड में उसके करणट लेस्ट होजाएगी ठीक है तो इसका मतर्फ़ कि जो यहां और unit vector में अगें इनके बीचे 0 degree के अंगिल है तो अगर 0 degree अंगिल है तो अपर सथ है कि थीटाइक विल वन को स्थीटाइक विल वन इसलिए r.n के विलम कह सकते हैं कि बान होगा तो यहां पर भी क्या होगा ए दियस और यह पान होजाएगा इंटो वन प्लस अब यह जो थर्ड है यह देखें एलेक्तिफ फिल्ट यह है और एरिया वेक्टर यह दोनुझ उससे के साथ 90 degree है, perpendicular है, क्योंकि एलेक्ट्री फील्ट तो चार्ज सीट के उपर पेंट करता है, तो सीट के उपर चार्ज की डारेक्शन उसके एकोडिंग, तो यह लेफ्ट साइड ही होगा, तो यहां पर r.n की जो value होगी, वो 0 हो जाएगे, क्योंकि 90 degree है, तो dot 0, तो यहां पर जाएगा 0, 0 हो जाएगे, हाना, तो finally क्या बने बताएगे हांपर, e, बाहर, और इस ds का integration कर लोगी, यह first, यह second, थार्ट की बड़ तो 0 है, तो ds का integration होगा, तो यहां पर ds यह पूरा area बने, और यह पूरा area इस s के equal है, तो यहां पर s हो जाएगा, पर चार्श दिखे, ds यह पू यह पूरा area, वो circular area आपने s मान रखाया, तो e into s, और plus e into s is equal to s, तो यह हो जाएगा, आपका 2es, 2es, right, इसे क्या होगा, देगे, इसे आपका, जो total flux हो हो जाएगा, that is equation number 2, यह 5 कीवेल हो गए है, तो 5 कीवेल हो, e into, जो माँ total flux निकाले, that is 5, तो यह 5 हो, 2es हुआ, 2es, now step 4 क्या है, Gaussian surface, यह जाएगा, Gaussian theorem, using Gaussian theorem, जो कहता है कि 5 किस कीप को होगा, क्यूब है, एपसर नॉट, यह 5 कीवेल होगा, 2es, 2e into s, इस Q कीवेल होगा, सिग्मा into s, अपन एपसल नॉट, तो, इस s, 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 तो कैंसे कर देगा, एपसल नॉट, तो कैंसे कीवेल होगा, सिग्मा अपन, 2e 0, 2e 0, इस Q कीवेल होगा, सिग्मा अपन, 2e 0, पार्ट, constant होगा, यह यह जो electric field है, वो distance के पर depend नहीं करती है, तो अगर कोई, अगर graph आजाए, ठीक है, तो हमनो graph किस तरह देखाएंगे, ठीक है, अगर्क किता है, पाक कितो हमना, ऑनन està आए, इस यह जो है, आपको देखर है कि, जो R पर हे ऄो electric field, D Depending है नहीं करा, आए, आपको देखरें कि Lए जो ए एक एलेक्ति फिल्पिलद Aur Givo आपको को समझ में आगया होंगे तो आपको को समझ में आगया होंगे